माँ ने सबके लिए शरबत लाया। सुमा ने कहा, माँ मेरे शरबत में शक्कर डाली है। माँ ने कहा, डाली है मैंने, पीकर तो देखो पहले। सुमा ने शरबत पीकर देखा तो शरबत मीठा था। सुमा ने पूछा, लेकिन शक्कर दिखती क्यों नहीं है? माँ ने कहा, सुमा कुछ पदार्थ पानी में घुल जाते हैं, इस कारण वे हमें दिखाई नहीं देते। थोड़ी देर के बाद हम एक प्रयोग करके देखेंगे। सभी लोगों को यह बात बहुत पसंद आई और सभी लोग थोड़ी देर के बाद रसोई घर में गए। बच्चों, सुमा की तरह हम भी प्रयोग करके देखेंगे। प्रयोग एक, साहित्य, कांच का गिलास, पानी से भरा हुआ लोटा, नमक, वॉशिंग सोडा, फिटकरी का चूर्ण, रेत, आटा, लकड़ी का भूसा, हल्दी का पाउडर, थोड़ा तेल। कृति, एक कांच के गिलास में आधे तक पानी भरिए, उसमें एक चम्मच शक्कर डालिए, चम्मच से शक्कर घोलिए, क्या बदलाव होता है ये देखेंगे। हर एक प्रयोग के बाद पानी फेंक दे और नया पानी भरें। निरीक्षण, चम्मच से घुलने के बाद शक्कर के कण आकार से छोटे-छोटे होते जाते हैं। थोड़ी देर के बाद शक्कर के कण नष्ट हो जाते हैं, अर्थात दिख भी नहीं पाते। निष्कर्ष, शक्कर पानी में पूरी तरह से घुल जाती है। घुला हुआ कोई भी पदार्थ संपूर्णतः पानी में फैल जाता है और उस पानी में घुले पदार्थ का स्वाद आता है। उसी प्रकार पानी में घुले हुए पदार्थ का रंग मिलता है। अभी हमने जो प्रयोग किया उसमें शक्कर पानी में घुल गई। अब पानी में शक्कर जैसा मीठा स्वाद आ गया है। शक्कर सफ़ेद रंग की होने के कारण पानी थोड़ा सफ़ेद रंग का दिखाई देता है। सुमा को प्रयोग बहुत पसंद आया। उसने जो साहित्य दिए हैं वैसे ही सभी साहित्य का उपयोग किया। प्रयोग करने के बाद माँ ने पूछा, सुमा पानी में क्या-क्या घुल गया? सुमा ने कहा, माँ शक्कर, नमक, वॉशिंग सोडा, फिटकरी का पाउडर, ये पदार्थ पानी में पूरी तरह से घुल गए। बालू, आटा, लकड़ी का भूसा, हल्दी का पाउडर और तेल पानी में पूरी तरह से घुल नहीं पाए। पानी में जब कोई पदार्थ घुल जाता है तो पानी और उस पदार्थ का मिश्रण तैयार होता है। इसी मिश्रण को पदार्थ का विलयन अर्थात घोल कहते हैं। कभी बहुत ज़्यादा उल्टी और दस्त हो जाए तो ऐसे मरीज को पानी में शक्कर और नमक डालकर तैयार किया हुआ घोल पीने के लिए देते हैं। इसी घोल को जल संजीवनी कहते हैं। इसी घोल को जल संजीवनी कहते हैं।
यदि मरीज जल संजीवनी लेने में भी असमर्थ हो, तब उस मरीज को अस्पताल में ले जाकर सलाइन लगाते हैं। सलाइन यानी नमक का घोल। कभी कभी उसमें भी अन्य दवाइयाँ घोलकर मरीज को देते हैं। इस प्रकार का घोल मरीज के लिए उपयोगी होता है। माँ ने कहा, हम और एक प्रयोग करेंगे। आपको याद है हम मौसी के घर गए थे? वहाँ एक छोटा पानी का तालाब था। ऊपरी ओर उस पानी पर कुछ पत्ते वैसे ही दिख रहे थे। सुमा ने कहा, हाँ माँ, मैंने छोटा सा पत्थर पानी में फेंका था, तब वो झट से पानी के नीचे गया और डुबुक ऐसे आवाज़ भी आई थी। माँ ने कहा, सही कहा, चलो अब हम प्रयोग करके देखेंगे। प्रयोग क्रमांक दो, साहित्य, प्लास्टिक की पट्टी, रबड़, पेंसिल का टुकड़ा, शार्पनर, रबर बैंड, चांदा, स्टील का चम्मच, प्लास्टिक का चम्मच, कील, स्क्रू, सिक्का, तीलियाँ। एक बड़े बर्तन में पानी भर लीजिए। उसमें हमने एकत्रित किए साहित्य में से एक एक वस्तु डालेंगे, निरीक्षण करेंगे। हमने पानी में जो वस्तुएँ डाली उनमें से कौन सी वस्तु डूबती है और कौन सी तैरती है, ये देखेंगे। कुछ वस्तुएँ पानी पर तैरती है तो कुछ वस्तुएँ डूबती है। सुमा का प्रयोग होने के बाद माँ ने उसे पूछा, सुमा कौन सी वस्तुएँ पानी में डूब गई थी? सुमा बोली, स्टील का चम्मच, गुनिया, कीला, स्क्रू, सिक्का, कंकड़, यह वस्तुएँ पानी में डूब गई है। माँ बोली, शाबाश सुमा, डूबने वाली वस्तुएँ पानी से हल्की थी या भारी थी? सुमा बोली, मुझे मालूम नहीं। माँ ने कहा, सुमा जो वस्तुएँ पानी में डूबी वे पानी से भारी थी। अब बताओ कौन सी वस्तुएँ पानी पर तैर रही थी? सुमा ने कहा, प्लास्टिक की पट्टी, पेंसिल का टुकड़ा, रबर बैंड, प्लास्टिक का चमचा, तीलियाँ, पत्ते, शार्पनर पानी पर तैर रहे थे। सुमा ने आगे कहा, माँ मिट्टी पहले तैर रही थी लेकिन धीरे धीरे नीचे गई। माँ ने कहा, शाबाश, आपका निरीक्षण अच्छा है। तैरने वाली वस्तुएँ पानी से हल्की हैं, इस कारण वे पानी पर ही तैरती रही। पानी से हल्की वस्तुएँ पानी पर ही तैरती है, पानी से भारी वस्तुएँ पानी में डूबती है। माँ बोली, सुमा अभी हमने पानी के बारे में तैरना, डूबना, घुल जाना, न घुल जाना, ये सारी बातें सीखी। बच्चों, हमें हर रोज़ अलग अलग कामों के लिए पानी की आवश्यकता होती है। हमारा पीने का पानी स्वच्छ और शुद्ध होना चाहिए। वैसे यह पानी अहानिकारक भी होना चाहिए। जो पानी पीने से स्वास्थ्य पर कोई भी हानिकारक परिणाम नहीं होता, ऐसे पानी को अहानिकारक पानी कहते हैं।
शुद्ध पानी का स्वाद नहीं होता, रंग नहीं होता अथवा गंध भी नहीं होती। पानी का रंग बदल गया या दुर्गंध अर्थात बदबू आने लगी तो वह पानी नहीं पीना चाहिए। ऐसा पानी पीने से हम बीमार पड़ सकते हैं। बारिश के दिनों में नल से मटमैला पानी आता है, उसमें मिट्टी मिली होती है। हमें वह पानी शुद्ध करना पड़ता है, इसलिए निथारना, फिटकरी को पानी में घुमाना, छानना ऐसी क्रियाएँ कर सकते हैं। इन क्रियाओं के कारण पानी की अशुद्धियाँ कम हो जाती हैं। ऐसा पानी स्वच्छ और पारदर्शक दिखता है। पानी स्वच्छ करने वाली घरेलू पद्धति। प्रयोग क्रमांक तीन, पानी निथारना। साहित्य, मटमैला पानी, कांच का गिलास। कृति, एक कांच के गिलास में मटमैला पानी लीजिए। अभी कांच का गिलास चार पाँच घंटे बिना हिलाए स्थिर रखिए। चार पाँच घंटों के बाद निरीक्षण कीजिए। पानी के तले में मिट्टी के कण जमा हो गए हैं, लेकिन मिट्टी के कण जमा होने में बहुत वक्त लगता है। तीलियां, कचरा यह घटक पानी से हल्के होने के कारण पानी पर तैरते हैं। इसी पद्धति से निथरा हुआ पानी दूसरे एक गिलास में हल्के से डाल दीजिए। ऐसे करते वक्त सिर्फ ऊपर का पानी लीजिए। पहले से यह पानी अधिक स्वच्छ और पारदर्शक दिखता है, लेकिन फिर भी उसमें मिट्टी के कण और कचरा हो सकते हैं। प्रयोग क्रमांक चार, फिटकरी पानी में घुमाना। साहित्य, कांच का गिलास, निथरा हुआ पानी, फिटकरी। कृति, कांच के गिलास में फिटकरी का एक टुकड़ा हल्के हाथ से घुमाइए। यह पानी थोड़ा भी धक्का न लगाते हुए तीन चार घंटे स्थिर रखिए। निरीक्षण कीजिए। निरीक्षण, तीन चार घंटों के बाद पानी पर तैरने वाले सूक्ष्म मिट्टी के कण धीरे धीरे नीचे जम जाते हैं। ऊपर का पानी अधिक पारदर्शक हो जाता है, लेकिन फिर थोड़ा कचरा और थोड़ी तीलियां अब भी उसमें हो सकती हैं। निष्कर्ष, फिटकरी घुमाने के कारण मटमैले पानी में सूक्ष्म कण नीचे जम जाने में मदद होती है। इसी पद्धति से पानी स्वच्छ करने की क्रिया को निथारना कहते हैं। इसमें फिटकरी इस्तेमाल करके निथरने की क्रिया होती है। प्रयोग क्रमांक पाँच, छानना। साहित्य, फिटकरी घुमाया और निथरा हुआ पानी, छानना, स्वच्छ सूती कपड़ा। कृति, एक मध्यम आकार का गिलास लीजिए, उस पर चाय की छन्नी रखिए। एक स्वच्छ नरम और सूती कपड़ा लीजिए, उसे मोड़कर चार तहों वाला बना लीजिए। इन तहों को गीला करके छन्नी पर फैला दीजिए। कांच के ग्लास में रखा यह पानी उस तहों पर धीरे धीरे एक छोटी धारा बनाकर डालिए।
निरीक्षण। पानी में डालकर बची मिट्टी तथा बचा हुआ कचरा कपड़े पर अटका रहता है। छन्नी के नीचे वाले बीकर में जो पानी गिरता है, वह पारदर्शक होता है। छानने के कारण मटमैला पानी स्वच्छ होने के लिए मदद होती है। लेकिन निथर के छान के लिया पानी स्वच्छ और पारदर्शक दिखाई देगा तो भी अहानिकारक नहीं होगा, ऐसा नहीं होता। ऐसे पानी में अनेकों बार बीमारी निर्माण करने वाले सूक्ष्मजीव रहते हैं। वे आँखों को दिखते नहीं हैं। यदि हम ऐसा पानी पिएँगे तो हम बीमार पड़ सकते हैं। ऐसे तकलीफ़ देने वाले सूक्ष्मजीवों को हानिकारक सूक्ष्मजीव ऐसे कहते हैं। तकलीफ़ अर्थात शरीर को होने वाले कष्ट। सभी सूक्ष्मजीव हानिकारक नहीं होते। कुछ सूक्ष्मजीव उपयोगी भी होते हैं। अर्थात वह सूक्ष्मजीव हमारे लिए बहुत उपयुक्त हो सकते हैं। सूक्ष्मजीव। सूक्ष्म अर्थात बहुत छोटे आकार के। हम आँखों से उन्हें नहीं देख सकते या आवर्धक कांच से भी दिखाई नहीं देंगे इतने छोटे। सूक्ष्मजीव मतलब आकार में बहुत ही सूक्ष्म जीव। सूक्ष्मदर्शी अर्थात प्रयोगशाला में सूक्ष्म वस्तु देखने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले साधन। प्रयोग क्रमांक छह। साहित्य, एक चम्मच दही या छाछ, कांच पट्टी, सूक्ष्मदर्शी। कृति, एक बूंद दही या एक बूंद छाछ लेकर कांच पट्टी पर रखिए। यह कांच पट्टी सूक्ष्मदर्शी के कांच के ऊपर रखिए। निरीक्षण कीजिए। सूक्ष्मदर्शी से सूक्ष्म आकार के सजीव दिखाई देते हैं। यह सूक्ष्मजीव दूध का परिवर्तन दही में करते हैं। यह सूक्ष्मजीव उपयोगी होते हैं। उसी प्रकार मिट्टी में कुछ सूक्ष्मजीव होते हैं जो उपयोगी होते हैं। कुछ सूक्ष्मजीव कचरा सड़ाने का काम करते हैं, वे भी हमारे लिए उपयोगी होते हैं। कुछ सूक्ष्मजीव पदार्थ का खमीर बनाने का काम करते हैं। उदाहरणार्थ, ब्रेड का आटा तैयार करते समय इस्तेमाल किए जाने वाले सूक्ष्मजीव। हमारे आसपास सूक्ष्मजीव मिट्टी में, हवा में, पानी में, पत्थरों पर कहीं भी हो सकते हैं। सारांश, घुला हुआ कोई भी पदार्थ संपूर्णतः बर्तन के पानी में फैल जाता है और उस पानी को घुले हुए पदार्थ का स्वाद आता है। वैसे पानी को घुले हुए पदार्थ का रंग मिलता है। भारी पदार्थ पानी में डूबते हैं। पानी से हल्के पदार्थ पानी पर तैरते हैं।
निथारना, छानना, फिटकरी घुमाना, इनकी सहायता से मटमैला पानी स्वच्छ तथा शुद्ध कर सकते हैं। ऐसा पानी पिया तो हमारे स्वास्थ्य को कोई खतरा नहीं होता। ऐसे पानी को अहानिकारक पानी कहते हैं। पानी उबालने से उसमें जो सूक्ष्मजीव होते हैं वे मर जाते हैं। यह पानी पीने के लिए अहानिकारक होता है। स्वाध्याय। पानी शुद्धिकरण की क्रिया एक शब्द में लिखिए। छानना, उबालना, निथारना। एक, मटमैला पानी चार पाँच घंटे एक ही जगह स्थिर रखना। दो, पानी खूब गर्म करके उसमें जो सूक्ष्मजीव होते हैं उन्हें नष्ट करना। तीन, पानी के बीच जो तीलियां कचरा होता है उसे निकालने के लिए चार तहों का उपयोग करना। प्रश्न दो, सही या गलत लिखिए। गलत विधान सही करके लिखिए। एक, सभी सूक्ष्म जीव हानिकारक होते हैं। दो, दूध का दही करने वाले सूक्ष्म जीव उपयोगी सूक्ष्म जीव होते हैं। तीन, कचरा सड़ाने वाले सूक्ष्म जीव हानिकारक होते हैं। चार, हल्के पदार्थ पानी पर तैरते हैं। पाँच, सभी पदार्थ पानी में घुल जाते हैं।